तो शुरुआत करेंगे और बारबाडोस से स्वदेश लौटा ये टीम इंडिया। एयरपोर्ट से बाहर भारतीय टीम आ गई है। T20 विश्व कप जीतकर देश लौटी है टीम। एयरपोर्ट पर लोगों की जबरदस्त भीड़ यहां नजर आ रही है और होटल में टीम के स्वागत की तैयारी है। आज दिल्ली में प्रधानमंत्री मोदी से टीम इंडिया मुलाकात करेगी। वहीं मुंबई में शानदार स्वागत की तैयारी की जा रही है और एयरपोर्ट की तस्वीरें बहुत खास हैं क्योंकि रात भर से यहां पर जो फैंस हैं वो मौजूद हैं सिर्फ टीम इंडिया से मुलाकात करने के लिए, उनके दीदार के लिए और ट्रॉफी देखने के लिए विश्व कप की। विशेष विमान से भारतीय टीम को भारत लाया गया है।
अगला कप्तान वर्ल्ड कप लेके आया रोहित शर्मा, उसकी झलक हम ट्रॉफी की भी लगातार दिखा रहे हैं।
बारबाडोस से भारत।
सर बहुत बढ़िया।
क्या क्या चल रहा है, क्या क्या एक्साइटमेंट?
सर रात से खड़े हैं बारिश में, दो बजे से खड़े हैं, बस बारिश रुक रही है, आ रही है, फिर भी हम खड़े हैं, वहीं के वहीं खड़े हुए हैं।
सर रात से खड़े हैं झलक देखने के लिए सर। Like Shaheen Afridi.
Yes sir.
Shaheen Afridi bro.
बिल्कुल, तो देखिए इस वक्त यहाँ मैं तस्वीरें आपको दिखाऊं, तिरंगे यहाँ पर नजर आ जाएंगे और उसके अलावा इस वक्त वो प्रोटोकॉल्स इस वक्त फॉलो हो रहे हैं। कुछ चंद मिनटों बाद ही टीम इंडिया इसी रास्ते से इस वक्त जाएगी और आज का जो प्रोग्राम लगातार हम अपने दर्शकों को
बिल्कुल, तो वो ये तस्वीरें खास और खास विमान से टीम इंडिया को भारत लाया गया है क्योंकि विश्व विजेता है टीम, इसलिए चैंपियन 24 विमान का नाम था जिसके माध्यम से भारतीय टीम को आ, की वतन वापसी कराई गई है। स्वदेश लौटी है टीम बारबाडोस से T20 विश्व कप की ट्रॉफी अपने हाथ में थामे जो टीम है वो भारत लौटी है। और ये तस्वीर आप देखिए, सारे खिलाड़ी इस बस में मौजूद हैं और इस बस से आगे बढ़ेगी टीम इंडिया। सभी का अभिनंदन, सभी का स्वागत, सभी की बधाइयों को, शुभकामनाओं को स्वीकार करते हुए ये टीम इंडिया आगे बढ़ेगी। और होटल में भी विशेष तैयारियां की गई हैं। टीम क्योंकि सीधा होटल जाएगी, वहां पर भी स्वागत के लिए तैयारियां हैं। होटल टीम के साथ साथ वहां पर भी कुछ फैंस मौजूद हैं और इसी के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करने के लिए पीएम आवास भी पहुंचेगी थोड़ी देर में टीम इंडिया।
तो बिल्कुल, और प्रेरणा, ये तस्वीरें गवाह हैं कि भारत में क्रिकेट की दीवानगी कितनी ज्यादा है कि दिल्ली में इतना मौसम खराब है, रात भर से रुक रुक कर बारिश हो रही है, लेकिन फिर भी जो फैंस हैं वो एयरपोर्ट पर डटे हुए हैं और उनकी नजरें और सिर्फ और सिर्फ उस बस पर हैं जहां से होकर जिसमें बैठकर टीम इंडिया के वो खिलाड़ी जो 17 साल बाद भारत में T20 का वर्ल्ड कप लाए हैं वो निकलने वाले हैं। सिर्फ एक झलक के लिए, कोई पर्सनली वहां मुलाकात नहीं होगी किसी फैन से, लेकिन फैंस सिर्फ एक झलक के लिए वहां पर डटे हुए हैं। और टीम इंडिया जिसने पूरे देश को गर्वान्वित महसूस कराया है कि 17 साल बाद हम वर्ल्ड कप, T20 का वर्ल्ड कप अपने घर ला पाए हैं, तो यही वजह है कि फैंस भारी संख्या में वहां पर मौजूद हैं और अपने पसंदीदा खिलाड़ी का दीदार करने के लिए वहां पर डटे हुए हैं। कड़ी सुरक्षा के बीच सभी भारतीय खिलाड़ियों को, ये देखिए, ये केक देख लीजिए, कॉन्ग्रेचुलेशंस बिग विनर्स।
तो इस लाइन के साथ और विशेष तौर पर आप देखेंगे तो इसमें खिलाड़ियों के भी फोटोज लगाए गए हैं जिन पर लिखा गया है चैंपियंस 2024। ये विशेष तैयारी होटल की है, ये तस्वीरें जहां पर ये विशेष तैयारी की गई है, क्योंकि जैसे ही टीम इंडिया होटल पहुंचेगी वहां पर भी जबरदस्त स्वागत की तैयारी की गई है और आते ही टीम इंडिया के खिलाड़ी इस केक की पहले कटिंग करेंगे और उसके बाद फिर प्रधानमंत्री मोदी से क्योंकि मुलाकात करनी है, उसके बाद यहां से होटल से रवाना हो जाएंगे। लेकिन आप देख सकते हैं तस्वीरों में, ये बस की तस्वीरें देख रहे हैं हम, पूर्व कैप्टन विराट कोहली की तस्वीरें देखिए आप जो आगे बैठे हुए हैं और लगातार वो फैंस का अभिवादन भी स्वीकार कर रहे हैं, क्योंकि भारी संख्या में जो लोग हैं वो वहां पर जुटे हुए हैं और खिलाड़ियों के दीदार के लिए उनकी सीधी नजरें इस बस पर ही हैं। और क्योंकि मौसम खराब है तो हो सकता है कि उन्हें उस तरह से दीदार भी ना हो, लेकिन फिर भी लोग वहां पर मौजूद हैं और जितने भी लोग हैं, चाहे आप देखिए कि सभी के हाथ में मोबाइल है और सब अपने कैमरे में इन टीम इंडिया के खिलाड़ियों को कैद करना चाहते हैं, क्योंकि ये वो सूरमा है जिन्होंने विदेशी धरती पर T20 वर्ल्ड कप जीतकर भारत का नाम ऊंचा कर दिया है।
और इस बार की जीत मनु खास इसलिए भी थी क्योंकि भारत एक भी मैच नहीं हारा है।
बिल्कुल।
सीरीज के जितने भी मैच हुए हैं भारत ने सभी में फतेह हासिल की और उसके बाद आखिरी मैच में भी जिस तरह की जीत भारतीय क्रिकेट टीम को मिली, उसके बाद पूरा देश आज भारत के स्वागत के लिए यहाँ पर खड़ा हुआ नजर आ रहा है। और ये खासियत भी है क्रिकेट की कि कोई धर्म समुदाय कुछ नहीं, और सब यहाँ पर सिर्फ भारतीय क्रिकेट टीम को चीयर अप करने के लिए। जब भारत की जीत होती है तो यहाँ पर कोई धर्म और समुदाय देश को नहीं बांट सकता है। और यहाँ की जो तस्वीरें होती है वो कितनी खास थी, वो T20 वर्ल्ड कप की फतेह के दिन हमने देख ली हैं। त्योहार की तरह उसे मनाया गया था। लोगों ने अलग से पटाखे बचा के रखे थे, जिनके पास नहीं बचे थे उन्होंने खरीद के रखे थे कि आज तो जश्न मनेगा। और रात दो से तीन बजे तक पूरा देश उस दिन झूमता हुआ नजर आया था भारत की जीत पर। और उसके बाद आज देश के अलग अलग कोनों से यहां पर लोग पहुंचे हुए हैं भारत की टीम के स्वागत के लिए। कोई ओडिशा से पहुंचा है, कोई करनाल से पहुंचा है, अलग अलग क्षेत्रों से लोग यहां पहुंचे हुए हैं कि बस भारतीय टीम का दीदार हो जाए। इसी बस से सभी अभिनंदन स्वीकार करेंगे क्योंकि फैंस की संख्या भी ज्यादा है, इसलिए सुरक्षा के लिहाज से जरूरी भी यही है कि इस बस के अंदर ही जो टीम है वो यहां से ही रवानगी अपनी करे। और यहां आप देखिए आईजीआई एयरपोर्ट के एकदम गेट पर अब जब टीम पहुंची है, यहां पर जो लोग हैं वो मौजूद हैं। पूरी रात से लोग डटे हुए थे और किसी का इंतजार व्यर्थ नहीं जाएगा। यहां पर जो क्रिकेटर्स हैं वो सभी का अभिनंदन स्वीकार करेंगे, सभी की शुभकामनाएं स्वीकार करके ही आगे बढ़ेंगे। और कई खिलाड़ी ऐसे हैं जिन्होंने इस बार ऐसा प्रदर्शन किया है कि इस बार सभी फैंस, सभी क्रिकेट प्रेमी उनके नाम को लेकर, उनके नाम के नारे लगाते हुए यहाँ पर नजर आए थे। हमने आपको दिखाई भी थी वो तस्वीरें कि बुमराह, विराट कोहली, रोहित शर्मा, इन तमाम खिलाड़ियों के लिए किस तरह से यहाँ पर नारेबाजी की जा रही थी। और अब उसके बाद सभी का इंतजार खत्म। रात भर से जो लोग यहाँ पर आतुर थे कि अपनी फेवरेट क्रिकेटर्स का, अपनी टीम का दीदार करेंगे, अपनी ट्रॉफी को देखेंगे, वो सभी का इंतजार खत्म हुआ है। और ये बस से लोग अभिनंदन स्वीकार कर रहे हैं और ये बस आगे बढ़ेगी, होटल सीधा पहुंचेगी बस। होटल की भी हम तस्वीरें आपको दिखा रहे थे किस तरह से वहां पर केक कटिंग सेरेमनी करी जाएगी और जैसे ही टीम वहां पहुंचेगी विश्व विजेता का स्वागत एक खास अंदाज में होटल की टीम भी वहां करेगी।
तो बिल्कुल, और ये देखिए तस्वीरें आपकी, हर किसी के हाथ में कैमरा है, हालांकि मीडिया का भी अच्छा खासा जमावड़ा है, लेकिन जो लोग, जो फैंस वहां पर मौजूद हैं, सभी कैद करना चाहते हैं अपने फोन में खिलाड़ियों की एक झलक। और धीरे धीरे करके अब जो खिलाड़ियों की बस है वो आगे बढ़ रही है और यहां से जो नेक्स्ट डेस्टिनेशन है वो होटल है। होटल में भी जबरदस्त तैयारी की गई है team इंडिया के स्वागत के लिए और उसके बाद प्रधानमंत्री मोदी से मिलने का कार्यक्रम है। तो बारबाडोस से टीम लौटी है, हालांकि लौटने का कार्यक्रम पहले ही था क्योंकि अब श्रीलंका का दौरा करना है भारतीय टीम को, लेकिन वहां पर मौसम खराब होने की वजह से, वहां तूफान होने की वजह से लेट हो गई टीम इंडिया, लेकिन जोश बिल्कुल भी कम नहीं हुआ है क्योंकि काफी वक्त हो गया है, तीन से चार दिन हो गए हैं, लगभग एक हफ्ता अराउंड हो गया है कि जब हमने T20 विश्व कप उठाया है, उसके बाद टीम इंडिया भारत लौटी है। तो जोश बिल्कुल कम नहीं हुआ है फैंस में, वो लगातार अपने खिलाड़ियों की झलक पाने के लिए अपने मोबाइल के कैमरे को ऑन किए हुए हैं और नजरें सीधा सीधा इस बस पर हैं। तो अब धीरे धीरे करके बस भी आगे बढ़ रही है और अब होटल पहुंच जाएगी टीम इंडिया, जहां पर जबरदस्त स्वागत की तैयारी है। फिर वहां से प्रधानमंत्री मोदी से मिलने का कार्यक्रम आज का टीम इंडिया के है, टीम इंडिया का मिलने का कार्यक्रम है। उसके बाद मुंबई भी जाना है और फिर श्रीलंका दौरे के लिए रवाना हुए। ये बाहर की तस्वीरें आ गई हैं। अब धीरे धीरे क्योंकि अब एयरपोर्ट से निकलकर बाहर की तरफ जो बस है वो आ रही है। आप देखेंगे दूर आपको दिखाई देगी टीम इंडिया की आती हुई बस। ये देखिए अब लोग अपने अपने तरीके से टीम इंडिया का welcome कर रहे हैं। लोगों ने हाथ में तिरंगा लिया हुआ है तो कोई जो फैन है उसने अपने शरीर पर एक अलग तरीके से, आप देखिए कि किसी ने टैटू गुंदवाया हुआ है तो किसी ने पेंट के जरिए भारतीय टीम का welcome करने की एक कोशिश की है। ये बाहर की तस्वीरें हैं और ये वो जो रास्ता है जो एयरपोर्ट से निकलकर बाहर जो होटल तक का रास्ता है, वहां जगह जगह आप देखेंगे कि टीम इंडिया के स्वागत की तैयारी की हुई है और जो लोग गुजर रहे हैं वहां से उन्हें पता चल रहा है कि टीम इंडिया इस रास्ते से गुजर रही है, तो वो रुककर वहां पर खड़े होकर टीम इंडिया के खिलाड़ियों का दीदार करने के बाद ही आगे बढ़ रहे हैं। तो जब टीम इंडिया प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात करेगी या होटल पहुंचेगी, वो तस्वीरें भी आप तक पहुंचाएंगे।